नमस्कार, रेसिपी मंत्रा में आप सबका स्वागत है। आज मैं ब्रेड रोल की रेसिपी आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ। ब्रेड रोल ऊपर से काफ़ी क्रिस्पी होते हैं और अंदर जो हम इसमें आलू भरते हैं, जिसकी वजह से ये बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। चलते हैं इसे बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक बटन दबा के मेरे वीडियोस को लाइक करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
ब्रेड रोल बनाने के लिए सबसे पहले हम इसके स्टफिंग बना के तैयार करेंगे। तो मैंने एक कढ़ाई ले लिया है, गैस ऑन कर लेते हैं और इसमें तेल डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन बड़े चम्मच तेल डाला है। अगर आपके पास रिफाइंड नहीं है तो आप सरसों का तेल डाल के भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। तेल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल हल्का सा गर्म हो गया है तो अब हम इसमें आधा चम्मच साबुत जीरा डाल देंगे। जीरा हमारा चटकने लगा है तो यहाँ पे मैंने आधा इंच कद्दूकस किया हुआ अदरक डाला है। साथ ही साथ पाँच से छः बारीक कटी हुई लहसुन की कलियाँ, पाँच से छः बारीक कटी हरी मिर्ची डाल देंगे। मिर्ची आप अपने तीखे के अनुसार डालें, क्योंकि कोई कोई मिर्ची थोड़ी ज़्यादा तीखी होती है। इन सबको हम हल्का सा भून लेंगे। अदरक और लहसुन हमारा हल्का सा भुन गया है। अब हम इसमें एक छोटे आकार का बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और प्याज को तब तक भुनेंगे जब तक कि प्याज हमारी हल्की सी सॉफ्ट ना हो जाए। गैस का आंच हम मीडियम रखेंगे। थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि प्याज हमारा हल्का सा सॉफ्ट हो गया है और ये हल्का सा सुनहरा होना शुरू हो गया है। बस प्याज को हमें इतना ही भुनना है। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़े आकार का बारीक कटा हुआ टमाटर। प्याज के साथ टमाटर को हम मिला लेते हैं और टमाटर हमारे जल्दी पक जाएँ, इसलिए यहाँ पे मैंने स्वाद के अनुसार नमक डाला है। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच नमक डाल रही हूँ। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें, जितना आप आलू लें उसके हिसाब से। थोड़ा सा हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे, इससे हमारी स्टफिंग का कलर बहुत अच्छा आएगा। हमें तब तक भुनना है जब तक कि टमाटर हमारे अच्छे से गल ना जाएं। बीच-बीच में एक दो बार हम इसे चलाते ज़रूर रहेंगे ताकि ये कढ़ाई के तले से जले ना। और ये हमारे प्याज टमाटर अच्छे से पक चुके हैं। तो बारी आती है अब आलू को डालने की। तो यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज के आल, उबले हुए आलू लिए हैं और इसे मैंने हाथ से अच्छे से मैश कर लिया है। आलू को हम प्याज टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे चार पाँच मिनट तक मीडियम आंच पे भून लेंगे। अगर आलू को हम अच्छे से नहीं भूनेंगे तो जो हमारा स्टफिंग है वो अच्छा नहीं लगेगा, तो इसे चार पाँच मिनट अच्छे से भून लें।
ये हमारी स्टफिंग बन के तैयार है और लास्ट में अब हम इसमें थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल देंगे। गैस बंद कर देंगे और ये हमारी आलू की जो स्टफिंग है इसे हम एक दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। यहाँ पे स्टफिंग को मैंने एक दूसरे बर्तन में निकाल लिया है और एक हम थोड़े बड़े बर्तन में पानी ले लेंगे। अब हमें करना है ये कि ब्रेड का एक स्लाइस लेंगे हम और पानी में इसे हल्का सा डिप कर लेंगे इस प्रकार से और हथेली के ऊपर रख के दूसरी हथेली से हम दबा के इसका जितना एक्स्ट्रा पानी है वो निकाल देंगे। मैंने ब्रेड के कॉर्नर्स को काट के नहीं हटाया है, आप चाहें तो ब्रेड के कॉर्नर्स को काट के हटा सकते हैं। इस प्रोसेस को हमें थोड़ा हल्के हाथ से ही करना है और अगर बनाते समय ब्रेड टूट जाए तो चिंता मत करिएगा, ये आसानी से roll हो जाता है। एक चम्मच स्टफिंग डाल देंगे। हमें इसके अंदर बहुत ज़्यादा स्टफिंग नहीं भरना है। अब हम क्या करेंगे कि ब्रेड का जो दोनों तरफ का कॉर्नर है उसे पहले हम दबा लेंगे और उसके बाद हम इसे चारों तरफ से इस प्रकार से roll करते हुए दबाते हुए बंद कर लेंगे। ये देखिए ये कितनी आसानी से roll हो जा रहा है। तो ये मेरा एक ब्रेड रोल बनके तैयार है। ये देखिए इसे मैं एक दूसरे प्लेट में रख लेती हूँ और एक और ब्रेड को मैं आपको बना के दिखाती हूँ। ब्रेड को लेना है, पानी में हल्का सा डिप करना है, दोनों हथेलियों के बीच में हल्के हाथ से दबा के इसका जितना एक्स्ट्रा पानी है वो निकाल देना है। उसके बाद हम चम्मच से इसके अंदर एक चम्मच से डेढ़ चम्मच स्टफिंग भर देंगे। और मैंने जो यहाँ पे ब्रेड लिया है वो छोटे वाले ब्रेड है, लॉकडाउन की वजह से चीज़ें थोड़ी मुश्किल से मिल रही हैं। अगर आपके पास बड़ा वाला ब्रेड है तो आप उस बड़े वाले ब्रेड से भी इस रेसिपी को आसानी से बना सकते हैं। और पहले हम ब्रेड के कॉर्नर्स को दबा के बंद कर देंगे और चारों तरफ से घुमाते हुए इसे अच्छे से roll कर लेंगे। तो ये हमारे दो roll बन के तैयार हैं। तो मैं अब इसे तल के आपको दिखाती हूँ। इसे तलने के लिए मैंने एक कढ़ाई में तेल पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। इसे तलते समय तेल हमारा अच्छा गर्म होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि तेल में बबल्स आ रहे हैं, इसका मतलब ये है कि तेल हमारा बिल्कुल सही गर्म हो गया है। तो एक roll को डाल के चेक कर लेते हैं। ये देखिए बबल्स आ रहे हैं, तेल सही गर्म है। अब एक एक करके जितने roll हम एक बार में तल सकते हैं उतने roll डाल देंगे। इसे तलते समय तेल हमारा अच्छा गर्म होना चाहिए। अगर तेल सही गर्म नहीं होगा तो क्या होगा कि जब हम roll तेल में डालेंगे तो ये बिखरने लगेंगे और बहुत ज़्यादा अंदर ऑयल सोख लेंगे। जब तक roll हमारे एक तरफ से नहीं सीकेंगे, यानी कि हल्के से सुनहरे नहीं होंगे, तब तक हम इसे नहीं पलटेंगे। और आप देख सकते हैं मैंने इसे डाला है और इसे टच कर दिया है तो इसके ऊपर का जो ब्रेड है वो निकल गया है। तो आप इस प्रोसेस को ध्यान से करें। ये नीचे से सीख गए हैं और इसका कलर भी चेंज हो गया है, तो अब हम इसे पलट सकते हैं। तो ये देखिए कितने आसानी से पलट जा रहा है।
दूसरी तरफ से भी इसे हम हल्का सा सुनहरा कर लेंगे। ब्रेड रोल ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी होते हैं, टेस्टी होते हैं और लॉकडाउन की वजह से सभी लोग अभी घर में तो हैं ही, तो नई नई रेसिपी को ट्राई करें, बनाएं, खाएं, सभी को खिलाएं। और हाँ, कमेंट करके मुझे भी बताएं कि मेरी ये रेसिपी आप सबको कैसी लगी। तो हमारा जो ब्रेड रोल है ये दोनों तरफ से अच्छा सुनहरा हो गया है। तो अब हम इसे एक दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। निकालने से पहले तेल वाली छन्नी को हम कढ़ाई के कॉर्नर पे थोड़ी देर रोक लेंगे ताकि जितना एक्स्ट्रा तेल है वो कढ़ाई में वापस चला जाए। और अब हम इसे एक प्लेट में रख लेंगे। इसी प्रकार से हम बचे हुए मिश्रण से भी roll को बना के तैयार कर लेंगे। और ये देखिए हमारे बहुत ही स्वादिष्ट चटपटे roll बन के तैयार हैं। आप इसे अपनी मनपसंद चटनी के साथ, सॉस के साथ गर्मा-गर्म सर्व करें, क्योंकि roll का जो मज़ा है वो गरम-गरम में ही आता है। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ आपके अपने मनपसंद चैनल रेसिपी मंत्रा में। तब तक के लिए बाय बाय।